Class 10th math objective question vvi। देखिए पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है, दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती है, बताना है आपको। दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्या हो सकती है? तो दो मान लीजिए कि तीन है और चार है, इसके बीच में परिमेय संख्या निकालना है। हम अनगिनत निकाल सकते हैं, तीन पॉइंट एक, तीन पॉइंट दो, तीन पॉइंट, ठीक है, तीन पॉइंट एक दो, तीन पॉइंट एक तीन, इस तरह से करके हम अनगिनत निकाल सकते हैं। इस तरह से आंसर हो जाएगा अनंत। निम्नलिखित में कौन सी अभाज्य संख्या है? अभाज्य संख्या उसे कहते हैं जिसमें उस संख्या से खुद उसमें भाग लगे और एक से लगे, बाकी किसी संख्या से भाग नहीं लगे। जैसे उनतीस है, किसी के पहाड़ा में ये नहीं आता है, किसी से भाग इसमें नहीं लगेगा, ठीक है, तो उनतीस आंसर हो गया। जीरो पॉइंट तीन पर बार है, जब जीरो हो और पॉइंट हो, पॉइंट के बाद जितना भी संख्या और उस पर बार हो पूरा पर, तो उतना बाटा आप नौ लिख दीजिए। तो यहाँ पर लिख देंगे तीन बाटा नौ, कटाएंगे तो एक बटा तीन आंसर, सी नंबर आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा सात प्लस तीन रूट दो, माने कि इस पूरे संख्या में रूट है, तो कह रहा है ये क्या है, परिमेय संख्या है कि अपरिमेय संख्या है, भिन्न है या पूर्णांक है। यह संख्या जो है अपरिमेय संख्या, जिसमें रूट रहता है अपरिमेय संख्या कहलाता है, तो आंसर हो जाएगा बी नंबर। अब कह रहा है इसमें से परिमेय संख्या कौन है। अब देखिए इसमें रूट है, अपरिमेय है, ये भी अपरिमेय है, ये भी रूट है, अपरिमेय है, और ये सोलह है, चार के स्क्वायर है, रूट से बाहर हो जाएगा, तो यह संख्या जो है आपका परिमेय है, आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए, अब क्वेश्चन है आपका पाँच पंद्रह बीस का लस मस का अनुपात बताना है। सबसे पहले आपको लस निकालना है पाँच पंद्रह बीस का। पाँच पंद्रह बीस का लस जो है हो जाएगा साठ, क्योंकि बीस सबसे बड़ा है। एलसीएम निकालने का ट्रिक बता रहा हूँ। बीस बड़ा है, बीस का पहाड़ा पड़े, बीस दूना चालीस, चालीस लिखिएगा तो पंद्रह के पहाड़ा में नहीं आएगा। साठ लिखिएगा तो पंद्रह के भी पहाड़ा में आएगा, पाँच में भी आएगा, साठ में भी, तो एलसीएम हो जाएगा साठ। और मसा देखिए, मसा सबसे छोटा वाला को कहते हैं पाँच है, तो मैं ये हो जाएगा पाँच। अब इसको हम कटा देंगे तो हो जाएगा बारह बटा एक, यानी इसका अनुपात क्या होगा, बारह अनुपात एक, आंसर हो जाएगा डी नंबर। इस तरह से आंसर हो गया डी नंबर। चलिए क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर सात है, किसी पूर्णांक एम के लिए सम संख्या का रूप है। इसमें से सम संख्या के कौन सा रूप में है, पूर्णांक है। हम इसमें मान रखेंगे एक दो तीन, सब में देखेंगे सम संख्या कौन ला रहा है।
जैसे मान लीजिए यहाँ पर हम रखते हैं एक तो हो जाएगा तीन, तो तीन सम संख्या नहीं है, सम संख्या कहते हैं जिसमें दो से भाग लग जाए। अब यहाँ पर रखते हैं एक तो दो या एक तीन, ये भी नहीं है। यहाँ रखते हैं एक तो होगा दो, तो दो सम संख्या, फिर रखते हैं दो तो हो जाएगा चार, फिर रखेंगे यहाँ तीन तो तीन दूना छः, यानी कि सम संख्या आ रहा है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है, यदि पी तथा क्यू दो अभाज्य संख्या है तो उनका मौसक क्या होगा। देखिए अभाज्य संख्या, जैसे अभाज्य संख्या मान लीजिए कि एगो तीन है एगो पाँच है, तो मौसक क्या होगा, कुछ नहीं मिलता है तो एक होता है, तो आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर। अगला क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन है, जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं की संख्या है। जीरो और पचास के बीच में कितनी विषम संख्या है आपको बताना है। तो देखिए जीरो और पचास के बीच तो एक तीन, ठीक है, एक तीन पाँच, यानी एक संख्या छोड़ के एक, तो पचास गो है तो पच्चीस गो हो जाएगा, सिंपल आंसर। यहाँ पे आंसर हो जाएगा पच्चीस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दस नंबर देखिए क्या है। दस नंबर है, निम्न में कौन अपरिमेय संख्या नहीं है। अपरिमेय नहीं है ये बताना है आप, आ, ठीक है। तो ये देखिए रूट हटेगा नहीं, ये अपरिमेय है, ये भी अपरिमेय है, ये भी अपरिमेय है, और ये ग्यारह के स्क्वायर है, तो रूट हट जाएगा, तो आंसर हो जाएगा डी नंबर, ये अपरिमेय नहीं है। चलिए अब क्वेश्चन हम देखते हैं, ग्यारह नंबर क्या है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, कौन सी अपरिमेय नहीं है। देखिए इसमें से रूट नहीं हटेगा, रूट नहीं हटेगा, रूट नहीं हटेगा, इसमें से रूट हट जाएगा, आठ के स्क्वायर है, नीचे नौ का, तो आठ बटा नौ हो जाएगा, तो ये अपरिमेय नहीं, आंसर हो जाएगा ये नंबर। किसका दशमलव प्रसार शांत है, दशमलव प्रसार शांत किसका है बताना। देखिए ऊपर नीचे कटने वाला है, जैसे कटने वाला है कटा देंगे, ठीक है, तो कटाएंगे तो तीन दूना छः, आप, आप पाँच तीन पंद्रह, तो दो बटा पाँच, तीन दूना छः और पाँच तीन पंद्रह, तो दो बटा पाँच। इसको भी ये कटने वाला, जो भी कटने वाला है उसको हम कटा देंगे, ये तीन बटा तीन बटा आठ है। अब यहाँ पर क्या है, कह रहे दशमलव प्रसार शांत है, दशमलव प्रसार शांत जो है आपका बी नंबर भी है, बी नंबर भी है, ए नंबर भी है। देखिए आंसर ये दिया है, मिस्टेक से है, ठीक है ना। तो ये बी वाला भी शांत है और ए वाला भी शांत है, मतलब जिसके नीचे हर में दो पाँच आता है वो शांत होता है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं तेरह, तेरह नंबर क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। सबसे छोटी अभाज्य और सबसे छोटी भाज्य संख्या का गुणनफल क्या होगा। सबसे छोटी अभाज्य दो है और सबसे छोटी भाज्य भी दो है, तो चार आंसर हो गया।
आपका गुणनफल कह रहा है, दो संख्याएं ए और अठारह का लस तथा मस दो है, तो ए का मान बताना है। देखिए दो संख्या ए और अठारह है, लस तथा मस जो है दो है, लस माने ए और अठारह का लस तथा मस दो है, तो ए का मान बताइए। समझ गए? तो हम मान बता देंगे, लस गुणे मस आ बराबर दो संख्या होता है फार्मूला हमारा, लस गुणे मस बराबर दो संख्या। तो इस तरह से हमारा आंसर आ जाएगा चार। एक आदमी चौबीस मीटर पश्चिम जाता है, वह पुनः दस मीटर उत्तर जाता है। देखिए मान लीजिए कि पश्चिम जाता है फिर उत्तर जाता है, ठीक है, उत्तर जाता है, तो चौबीस ये हो गया और दस ये हो गया, और फिर प्रारंभिक बिंदु के दूरी पर जाता है, तो ये आपको निकालना है, कण यानी निकालना है, चौबीस है और दस है, ठीक है, तो हम निकाल लेंगे चौबीस का स्क्वायर है जोड़ दस के स्क्वायर, तो आ जाएगा छब्बीस के स्क्वायर, आंसर हो जाएगा सी नंबर। देखिए छः बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार क्या होगा, तो दशमलव प्रसार शांत होगा, छः बटा पंद्रह है, पंद्रह है कटाएंगे तो पाँच नीचे आएगा तो शांत होगा। निम्न में कौन सा अभाज्य संख्या, तो अभाज्य संख्या सिंपल है, दो आठ में भाग लगेगा, नौ में भाग लगेगा, ग्यारह में नहीं लगेगा किसी से भाग, ग्यारह हो गया। कौन संख्या अपरिमेय है, अपरिमेय कौन है बताना। देखिए ये रूट से बाहर हो जाएगा, नौ का स्क्वायर है रूट से बाहर हो जाएगा, ये तो भी बाहर हो जाएगा, ये नहीं होगा, ये अपरिमेय संख्या है, सी नंबर आंसर। चार माइनस रूट तीन, इसमें रूट तीन है, रूट तीन है तो अपरिमेय संख्या है, आंसर हो गया बी नंबर। तो इस वीडियो में आपको हम बीस गो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए हैं पहले चैप्टर से। इसी प्रकार अभी इसी चैप्टर से बीस गो क्वेश्चन आपको हम अगले वीडियो में बताएंगे। वीडियो पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। हर चैप्टर से आपको हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाले हैं, एक भी क्वेश्चन आपसे जो है एग्जाम में नहीं छूटेगा। पूरा चैलेंज के साथ करें, यदि हमारा पूरा वीडियो आप देख लेते हैं ऑब्जेक्टिव का, तो पूरा का पूरा आप जो है वीडियो बनाकर मतलब जो है आपको हम दे रहे हैं, और आप पूरा वीडियो देखिए, कन्फर्म के साथ कह रहे हैं कि आप पूरा क्वेश्चन जो है बना कर आइएगा, मतलब पूरा क्वेश्चन फाड़ दीजिएगा जाके एग्जाम में एकदम बना के आप।